Hello everyone, welcome to your YouTube channel science foundation. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पिछली वीडियो में बता दिया जा चुका है कि आपको एक मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों की एक सीरीज तैयार करवाई जाएगी और उनमें से ही आपके 2022 में जो आपकी एग्ज़ाम लगेगी उसमें आपके करीबन 75 से लेकर 80% जो क्वेश्चन है वो इसी में से पुटअप हो गए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ BSc part first year botany first paper, जो कि आप सभी को पता होगा diversity of animal and evolution का पेपर होता है आपका। तो उसी के आज मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको इस वीडियो में करवाए जाएंगे। तो दोस्तों, आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा एंड चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात और बता दूं, आपको जो ये क्वेश्चन बताए जा रहे हैं वो आपके एग्जाम पैटर्न के आधार पर ही इन क्वेश्चनों को तैयार किया गया है। तो उसी के आधार पर आपको ये क्वेश्चन क्लियर करवाए जाएंगे। तो जिस, जिसको भी एग्ज़ाम पैटर्न का पता नहीं है वो आप यहाँ पर इस पूरी वीडियो को देखकर एग्ज़ाम पैटर्न का भी पता कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित के लघु उत्तर दीजिए। Write name of two megaphyllous pteridophytes. First प्रश्न है आपका, दो वृहद पर्णी टेरिडोफाइट्स के नाम लिखे। अगला क्वेश्चन है, यूस्पोरेंजिएट परिवर्धन को परिभाषित कीजिए। अब देखिए दोस्तों, ये आपके जो क्वेश्चन है वो लघु क्वेश्चन, अर्थात आपके इसको इनका जो आंसर है वो दो से तीन लाइनों में ही देना है। अगला क्वेश्चन है आपका, दो समबीजाणु टेरिडोफाइट्स के नाम लिखे। दो समबीजाणु जो टेरिडोफाइट है उनका आपको यहाँ पर नाम लिखना है। नेक्स्ट है, सिलेजिनेला की दो प्रजातियों के नाम लिखे। जो सिलेजिनेला कुल है उसकी दो प्रजातियां कौन-कौन सी है उसके आपको यहाँ पर नाम लिखना है। अगला क्वेश्चन है आपका, रेमेंटा को परिभाषित कीजिए। In which plant in carinal canal found. जो रेमेंटा है उसको आपको यहाँ पर परिभाषित करना है। अगला क्वेश्चन है, किस पौधों में केरिनियल केनाल पाई जाती है? कौन सा पौधा है जिसमें केरिनियल केनाल पाई जाती है उसको आपको यहाँ पर लिखना है। अगला क्वेश्चन है आपका, बीजाणु फलिका किस पौधे में पाई जाती है? बीजाणु फलिका किस पौधों में पाई जाती है? अब इसका भी आंसर आपको एक या दो वर्ड में इसका जो आंसर है आपको देना है। अगला क्वेश्चन है, प्रोटोस्टिल को परिभाषित कीजिए।
जो प्रोटोस्टील होता है उसकी आपको यहाँ पर डेफिनेशन लिखनी है। और डेफिनेशन लिखते समय आप ये बात का ध्यान रखना, जो ये क्वेश्चन है इसका आंसर लास्ट आपको दो से तीन ही लाइनों में देना है, इससे ज़्यादा आपको बिल्कुल भी कुछ भी नहीं लिखना। नेक्स्ट है, मार्सिलिया की मरुद्भिद प्रजाति का नाम लिखे। जो मार्सिलिया होती है उसकी जो मरुद्भिद प्रजाति है उसका आपको यहाँ पर नाम लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शोभाकारी पादप के प्रमुख शोभाकारी पादप के रूप में प्रयुक्त साइकस की किसी एक प्रजाति का नाम लिखे। जो शोभाकारी प्लांट होता है उसके रूप में प्रयुक्त साइकस की किसी एक प्रजाति है उसका आपको नाम लिखना है। अगला क्वेश्चन है आपका, किस पादप को चीड़ पाइन कहा जाता है? Which plant is known is चीड़ पाइन? किस पादप को चीड़ पाइन कहा जाता है? अगला क्वेश्चन है, संधिन फर किस पौधे को कहा जाता है? संधिन फर किस प्लांट को कहा जाता है? इसका आपको एक ही वर्ड में उत्तर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पाइनस सुई में पाए जाने वाले संचरण ऊतक का जो वर्क है वो क्या है, इसके बारे में आपको लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, इफ्रीडा में पाए जाने वाले कोई दो मरुद्भिदीय अनुकूलन के लक्षण लिखे। जो इफ्रीडा कुल होता है उसमें पाए जाने वाले दो मरुद्भिदीय अनुकूलन के आपको यहाँ पर करेक्टर लिखने हैं। अगला क्वेश्चन आपका, पुरान वनस्पति विज्ञान को परिभाषित कीजिए। पुरान वनस्पति विज्ञान को परिभाषित कीजिए। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसके 2022 में आने के पूरे पूरे चांस है इसको, इसलिए आप इसको अपनी जो बुक है या आपके नोट्स है उसमें मैच करके अच्छी तरह से क्लियर कर लीजिएगा। एंड परिभाषा के साथ साथ इसका जो डेफिनेशन और भी ज़्यादा जो इसका एक्सप्लेन है उसको भी अच्छी तरह से क्लियर कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, पुरान वनस्पति विज्ञान अध्ययन के कोई दो उद्देश्य लिखे। पुरान वनस्पति विज्ञान अध्ययन के कोई दो उद्देश्य लिखे कि क्या उद्देश्य है भाई पुरान वनस्पति विज्ञान का, अपन जो अध्ययन करते हैं बीएससी में उसका क्या उद्देश्य है, किन्हीं दो उद्देश्यों के बारे में आपको लिखना है। अगला क्वेश्चन आपका, जीवाश्म निर्माण के लिए प्रयुक्त प्रतिस्थापन सिद्धांत को समझाइए। जीवाश्म निर्माण के लिए जो प्रतिस्थापन सिद्धांत दिया गया है उसको आपको यहाँ पर समझाना है। स्कॉटलैंड से खोजे गए जीवाश्म टेरिडोफाइट का नाम लिखे। अगला क्वेश्चन आपका नेक्स्ट, लेपिडोडेंड्रोन की वर्गीकृत स्थिति को बताइए।
तो इसी के साथ दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन है वो आपका समाप्त हो गया। और जो ये प्रत्येक क्वेश्चन है वो एक बटा दो अर्थात आधे मार्क के होते हैं प्रत्येक क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन आपका टोटल हो गया दस नंबर का। अब अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर दो, टेरिडोफाइट के सामान्य लक्षणों का वर्णन कीजिए। टेरिडोफाइट्स के सामान्य लक्षणों का वर्णन कीजिए। काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन है आपका छः नंबर में आता है। और इसी के नीचे अथवा के लिए ऑप्शन दिया होता है जिसको आप चॉइस कर सकते हो, एंड अथवा के ऑप्शन में आपके अदर क्वेश्चन होता है। तो यहाँ पर देखिए टेरिडोफाइट्स के सामान्य लक्षणों का वर्णन कीजिए, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है और इसी के अनुरूप आपको इसका आंसर देना है। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो के जो अथवा में क्वेश्चन है वो है आपके सिलेजिनाला के संदर्भ सहित विषम बीजाणुकता एवं बीजीय स्वभाव पर एक निबंध लिखिए। दोनों क्वेश्चनों में से आप एक क्वेश्चन को चुन सकते हो और बिल्कुल आप कोई से भी एक क्वेश्चन का अच्छी तरह से आंसर दे सकते हो। यह क्वेश्चन भी आपके छः नंबर का है, इसको करने से भी आपके छः नंबर मिलेंगे एंड ऊपर वाले करने को भी आपको छः नंबर मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, मार्सिलिया बीजाणु फलिका की आकार की प्रवृत्ति का विस्तृत विवरण दीजिए। जो मार्सिलिया पौधा होता है उसकी जो बीजाणु फलिका की आकार की प्रवृत्ति का विस्तृत विवरण आपको आपके बुक में नोट करना है। अब इसी के ऑप्शन अथवा दिया गया है, यह क्वेश्चन भी आपके छः नंबर का है। इसके नीचे अथवा में है जिम्नोस्पर्म के सामान्य लक्षणों एवं बंधुता का वर्णन कीजिए। तो जिम्नोस्पर्म के कुल होते हैं उसके सामान्य लक्षण लिखने हैं आपको, फिर उसके बाद में बंधुता का वर्णन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर चार, उपयुक्त चित्रों की सहायता से साइकस गुरु बीजाणुपरण एवं मादा युग्मोद्भिद का वर्णन कीजिए। अर्थात देखिए क्वेश्चन में पहले ही आपको बता ही दिया गया कि उपयुक्त चित्रों की सहायता से, अर्थात इस क्वेश्चन में आपको डायग्राम जरूर बनाना है, नहीं तो आपके छह नंबर है जो बिल्कुल नहीं मिलेंगे। उपयुक्त चित्रों की सहायता से साइकस गुरु बीजाणुपरण एवं मादा युग्मोद्भिद का वर्णन कीजिए। और इसी के ही अथवा में आपका अगला क्वेश्चन है, उपयुक्त चित्रों की सहायता से इफ्रीडा के जीवन चक्र का वर्णन कीजिए। दोनों क्वेश्चनों में आपको डायग्राम बनाना जरूरी है। अगला और लास्ट का क्वेश्चन है आपका, राइट नोट्स ऑन, निम्न पर टिप्पणी लिखी। फर्स्ट है जीवाश्म भवन के सिद्धांत, सेकंड है टाइप ऑफ फॉसिल्स, जीवाश्म के प्रकार। यह तीन प्लस तीन अर्थात तीन नंबर का ये है, तीन नंबर का ये है। इसको करने से आपको कुल टोटल छः नंबर मिलेंगे। इसी के नीचे अथवा का ऑप्शन है आपके, इसको भी आप चुन सकते हो।
अथवा में आपका निम्न पर टिप्पणी लिखे। फर्स्ट है लेपिडोडेंड्रोन एंड सेकंड है विलियमसोनिया। दोनों में से कोई भी आप एक क्वेश्चन कर सकते हो, वे भी तीन प्लस तीन अर्थात छः नंबर का क्वेश्चन है। तो आप इन क्वेश्चनों को अच्छी तरह से आपके बुक में या आपके जो नोट्स है उनमें मैच कर लीजिएगा एंड इनको बिल्कुल अच्छी तरह से क्लियर कर लीजिएगा, क्योंकि जो आपकी 2022 में जो आपकी एग्ज़ाम होने वाली है वो मार्च के स्टार्ट में ही शुरू हो जाएंगे एंड उसमें आपके 80% सिलेबस है जो करीबन यहाँ से ही पुटअप होने वाला है। इसलिए आप वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड ज़्यादा ही ज़्यादा शेयर कीजिएगा, साथ ही चैनल पर हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा एंड आप यदि लेना चाहो तो एक बार इनकी स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। और एक क्वेश्चन है जो आपको Telegram channel and WhatsApp group पर भी मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, अगली क्लास के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।